नमस्कार दोस्तों मैं पुरिमाल घोस और आप लोग देख रहे हैं सागर नर्सरी हमारी इरादा नर्सरी बनाने पहले से ही था जो ऐसा नर्सरी बने जो आल ओवर इंडिया में जितने हमारी कस्टोमार होगी और अच्छे बड़े बागबान होंगे उनके पास मैं विजिट करूँ और हर दफ़ा जो प्राबलें उन लोगोंने फेस कर रहा हैं उस प्राबलें को सल्प करने का तरीका बता तो पिछले साल अगर हमारी दादा प्रभाकर जी ने उन्हों ने बरे रकम की भारी रकम की पोदे पर्चिस की तो मैंने वो बताया था तो उसके बाद बहुत सारी कस्टोमर ऐसा है जो बाहर-बाहर से हमारी पास से पोदे पर्चिस कर रहे हैं कि यह है सभी का गार्डन मैं विजिट करता तो यह मेरा प्रभाकर जी के पहला विजिट है जिस विजिट में मैं आया हूँ है हैदराबाद तो आने के बाद मैंने क्या देखा और विजिट करने के बाद क्या क्या development हो रहा है वह आप लोगों को दिखाने के लिए अच्छे बाग बन आप लोग अगर बने हैं और हमा अभी फिलाल हम लोगों ने एक पोदे के पस खड़ा हूँ, देखिए पोदे का जो ग्राप्टिंग लेवल है, ये ज्यादा से ज्यादा देरफुट के आसपस है, इसके उपर मिट्टी चड़ाओगे 6 से 8 इंच, तो देखा जाएगा इसके एक फुट के लेवल में आप में कर पाओ, तो ग्राप्टिंग जब भी होना चाहिए, एक पोदे का, तो कम से कम, दस इन से एक फुट के अंदर ग्राप्टिंग करना चाहिए, ये देखिए, जो ग्राप्टिंग आप किये हैं, बहुत बेतरिन ग्राप्टिंग आप लोगों ने किये हैं, तो एक ग्राप् देखिए ये ग्राप्टिंग को आपको कैसा मेंटेन करना परेगा बेतर नहीं आपने ग्राप्टिंग किया अच्छा किया तो ये ग्राप्टिंग जो किये हैं इस ग्राप्टिंग करने के बाद देखिए ये कोली निकल के आ गया इस कोली को तोरना चाहिए ऐसे तोर के फेक होती हैं तो ऐसा सोतलापून बैवोहर यह पोदे भी करते हैं क्यूंकि इस ब्रांच को बढाएगा ग्रॉत लाने नहीं देगा यह जो ब्रांच यहां से निकले थे इसको बढ़ाएगा तो यह अगर बढ़ेगा इस पोदे नस्ट हो जाएगा तो बिल्कुल जब भी तो ईच निकलके आए उसके उपर ज्यादा देना चाहिए रूसको तोरना चाहिए यек चैश्यांट आए जो कली ने आ रहा है इसके उपर स्प्रेजIES मेंकर हो प्तित जब आपकी आपQu तो आप ही का पोदे जो आपने ग्राप्टिंग किये हो तो इस ग्राप्टिंग में देखो यह नेसेसारी था इसको काटना इसको कोली को आप काटे नहीं इसको कोली को काटे नहीं इसलिए यह रूट स्टॉक बर गया और यह जो कोली है यह सूप गया है इसको अभी आप जी बीद करना चाहते हो तो इसको तुरंट कट डालो अगर स्नाइपर हो तो इसको काटो ये देखिए ये ये जो ब्रांचेस जो है इस ब्रांच में देखिए ये माकर आ गया ये पूरा माकर ने कली को निकालने नहीं दिया ने जो कोली है ये ग्राप्टिंग है ग्राप्टिंग बाला कोली में देखिए कितने अच्छा कोली निकल रहे थे उस ग्राप्टिंग बाला जो कोली है उसमें किरा आ गया और इसको सत्तनास कर दिया तो इसलिए जब ही कोली निकलेगा तभी आपको स्प्रे करना चाहिए इ आपके पास कनफीडर हो तो एक लीटर पानी में एक एमेल डालके कनफीडर दे दो हाप एमेल कनफीडर दो एक लीटर पानी में चल जाएगा अराम से चल जाएगा कनफीडर एक बहुत बहुत बैतरिन मेडिसिन है कनफीडर के साथ आप लाइट अफ जो COC, copper oxy chloride, दोगे 3 ग्राम, तो यह काम आपके लिए बेतर होगा, पोदे अच्छे बनेगे, और क्या कर सकते हैं, इसमें chloropidy first, cipher methane का जो combination है, वो स्प्रे कर सकते हो, एक लीटर पानी में 2 ml, उसके सथ COC, विला के करो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, यह करने से पोदे जादा हरे भरे रहे, यह देखो, यह है red ivory की, इसमें यह जो पोदे देख रहे हैं, यह red ivory है, यह चाकापात नहीं है, यह red ivory है, यह चंग माही red ivory, एक मेंगा, आपका वो जो, आपको जो लेबल है, वो लेबल सही नहीं है, यह देखिए, सागर नाशरी का लेबल था, यह लेबल देखिए, यह लेबल था, इस लेबल को मैं खुल रहा हूँ, दर्सों को ने यह देखने की कोशिस करें, इन्होंने सचमुच मेरे से ही यह पोदे लिये थे, और इस लेबल के ऊपर मेरा ब्रैंड के नाम भी था, वो नस्ठ हो गया, उसके बाद ओलिग गया, जैसे तरह गलत हो गया होगा, तो यह पोदे, देखिए, कितना हट्टा-खटा है, चाका पात, चैंग माई, दोनों बहतरीन मैंगो माना जाता है, और यह लेट भेराइटी के में आती है, इसमें देखिए, यह जो पोदे, इस पोदे में देखिए, यह देखिए, इस पोदे में गया यह जोड़ोर्पा करें तो आपको पता चल जाएगा यहां पर जोरूर ह्विपरा झाल देखिए पत्त्य कैसे जोर गया और पत्त好了 चंब te इसे आपको करना जुरूर है यह देख़ें कितना कीरा है तो इस कीरा को नंशत करने जब आपको स्प्रे करना जोरूरी होगा और क्या स्प्रे करेंगे ओ मैंने आपको बताया हमला 550 पर कर सकते हैं जिसमें साइफर मेत्रिन के साथ प्लोरोपाइडिफोस आड़ेड है यह जोरूरी ठीक है चलिए मैं आपको यह चीज और दिखाता हूं यह देखिए बहुत अच्छ लिखे है चंग माई होगा ठीक है यह ठीक लिखे है वो गलत से आपने चाका पात कर दिया तो यह देखो यह देखो यह सागर नर्शरी का पोदे था यह है हमारी नंबर 7872 777 222 साहद आप लोगों को दिखाई दिया होगा तो यह पोदे को इनोंने यहां से कटा काटिंग ब्रांच बहुत अच्छे निकले हैं बट इस पोदे को अगर काटिंग करना ही था तो यहां से करना था यहां करने से क्या होता यह देखिए कितने अच्छे स्पावडिंग पॉइंट है बहुत स्पावडिंग पॉइंट है एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दौस गेरा बारा बारा स्पावडिंग स्पोट है इस स्पावडिंग स्पोट से अगर बारा से में चार अर छे निकल के आ जाता तो यह छत्री बन जाता तो इस प प्रांचेज उतनी फ्रूट्स तीसरा एक पोदे से आपने दुसरा पोदे का दुरी रखे हैं लगभाग 18 फूट्स के उपर हाई है यह वाला 18 फूट्स का उपर है मानिए आपने एक दोनों पोदे का डिस्टंस एक पीट रखें कि यह गलत किया है क्योंकि आगे चलकर मैं आपको दिखाऊंगा यह जब तीन और चार साल में होगी तब यह स्प्रेड आउट करेगा एक पोदे ज्यादा से ज्यादा चार से पांच फीट उपर अगर नहीं च हाथ से फ्रूट तौर पाओंगे तो एक भी फ्रूट आपका डैमेज नहीं होगी प्रूट हर्वेस्टिंग करने के लिए किसी को नहीं लागे अगुदे में चरने के prevention कम हो जैगा और यह दो पोदे आगले चार साल में कितने तक आजाएगी देखिए यह इधार से पांच फीट और यह पोदे इधार से पांच फीट तो बीच में देखिए आपका इतना फिट यह 18 फिट है तो 5-5-10 फिट बीच में 8 फिट आपका गैप रहे है यह एक बेड में अगर 8 फुट का आप ने 8 फिट का गैप छोड़ दिया तो मानों इहां 100 फोदे लगाए हो तो 100 फोदे का बीच में एक एक करके जो गैप होगी ओ 99 होगी तो 99 इंटु 8 कितना हो गया कर लो तो 80 फुट का आप गैप हो गया मतलब 72 फिट का गैप हो तो 72 अगले 72 फुट में कितने पोदे लगा सकते थे आप उतना 72 फुट में उतनी पोदे में 72 फिट में मानो 8 फिट लेवल करके दिया 10 पोदे का गैप हो गया 9 पोदे का गैप हुआ तो 9 पोदे का गैप मतलब maintenance are as well as used to same maintenance तो आपको दुसरा नहीं करना पड़ेगा same to same ही होगा but ओ 9 पोदे का profit आपका जेप में नहीं आ रहा है यह आपका loss है बिल्कुल pesticide same आप उसको pesticide spray करोगे इतना तक तो हावा में यार में आएगा ही आएगा वह spray करोगे यहां तक तो आएगा ही आएगा लेवा रेक everything is same but आपका profit कम तो यह नहीं करना चाहिए तो पाद में और वी चीज क्या क्या गलत है वह दिखाता हूँ यह देखिए आपने ओदे का जुताई किया यह जुताई किया यह जुताई किया यह तक ट्रक्टार और रोटा वेटार चला कि यह तक जुताई किया यह जुताई मत कीजिए अगर यह तक जुताई आप करें तो इसमें आपको नुक्सान होगा ही होगा, क्या नुक्सान होगा आगे चल कर मैं दिखाता हूँ, एक मैंने आपको बातों बातों में दिखाया, अभी मैं दिखाता हूँ स्पॉज, चीमा के उठे हैं, कीरा के कारण यह उठे हैं, उसको मरना चाहिए, यह देखिए, पत्ते के उपर देखिए, कितना कीरा की छेद है, इसलिए वो खाने के लिए, इसको खाने के लिए वो पूदे में चड़े हैं बीच-बीच में आप लोग क्या करेंगे, पोदे को, पत्ता को ऐसा उलटके देखिएगा, तो अच्छे रहेगा, यह अच्छे रहेगा, इस पोदे में पहले अगर स्प्रे करते, तो एक भी पत्ता आपका डेमेज नहीं होता, इतने क्लीन कर रहा है, मतलब जमीन को क्लीन कर रहा है, जाड़ नहीं है, मतलब घर के क्लीन कर रहा है, आपका सरीर को क्लीन नहीं कर रहा है, ऐसे यह सरीर है, जमीन का यह सरीर है, इसको क्लीन नहीं कर रहा है, इसलिए देखिए, कितने गंदेगी यह देखें किरा इसमें लग चुका है वो जो किडा मैंने दिखाया ने ने यह देखें यह क्या किया किरा किरा देखें ऑप Keys Bertू एदेखें हुआ एदेखें एदेखें इस कीरा को आपने पाला पोसा बरहा किया और आप ही का घर को ये तोर के गए ठीक है ये नहीं करना चाहिए चलिए ये तो हर जगा पे है तो मैं अगले चीज़ आपको दिखा रहा हूं कितने ज्यादा कीरा देखिए छोटा-छोटा कीरा सुसक है ये देखिए ये वाला ये ये वाला काला वाला ये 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 देखिए चलिए ये बता हूं यहां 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 बता देता हूं आप लोगों को बताना चाहता हूं ये ध्यान दीजिए ये जो ने ब्रांच निकल के आया ना आगले अज़े चार मैने के अंदर इसमे फ्रूट आएगी अगर ऐसे कीरा माकर इसमें लगते जाएगा और ये ऐसे तोरते जाया मुकूला ऐसे डेमेज करते जाएगा तो आपका पोदे कोई काम पे काम की लायक नहीं रहेगी तो इसलिए इसके उपर time to time छेरखानी कीजिए फ् फ्रेस रखेए. जितनी फ्रेस रखेंगे उतनी फ्रेस फ्रूट आपको मिलेगा ठीक है देखेए दादा, मैंने आप लोगों को बोला था एक चीज दिखाऊंगा, वो क्या? और गामोसिस गामोसिस कैसे होता है? पहले ये देखेए जेर पे आप लोगों ने यह जैर पे जुताई की इस जैर में यहां तक जुताई की यहां तक देख लीजी आपने यहां जुताई नहीं की ती यहां जुताई की मतलब पोदे से आपने छाइंच के दूर जुताई की किसके कारण की यह वीड के कारण की इसका कुछ नहीं होगा यह अ इसको बोला जाता है growth mark कोई-कोई बोलते growth crack यह growth crack जब पोदे का spread बारते हैं तो इसका growth crack आता है और कीरा क्या करते हैं जहां से यह rust निकलता है growth crack के अंदर घुश जाती है ठीक है घुशने के बाद क्या करते हैं वहां से पोदे कर नस्ट कर देती है तो इसलिए यह growth crack को एकदम पोदे में ना आये उसका कोशिस करोगे तो यह कैसे बंद हो सकता है यह बंद हो जाएगा जितने भी crack देख रहा हो इस पोदे में है इस पोदे इस तरह की crack रहेगा तो मर जाएगा इसमें यह crack और गामोसिस यह बिलकुल नहीं रहेगा बंद हो जाएगा आप लोग क्या करोगे पहले यह जर से लेकर चार फूट तक जुताई मत करो कीव कि जर से लेकर चार फूट तक इसका फीडिंग रहता है प्रीडिंग रूट मतलब जिसमें से ओखाना मिटी से रॉस पकार के पोदे की पत्ते के उपड़ लेते हैं उसको बोला जाता है फिडिंग और वो क्या करते हैं मिटी से जितने मिनरल्स है जितने उसका जो पोदे को चाहिए, जितना मिनरल्स चाहिए, जितना पानी चाहिए, वो लेगा मिट्टी से, तो वो लेकर पाते में लाएगी, तो उसको अगर यहां जुताई करोगे, तो फीडिंग रूट एकदम डेमेज हो जाएगी, और डेमेज हुआ है, इसलिए इसके कारण यह गामोस इसको कांट्रोल करने के लिए, मैं बता रहा हूँ एक मेडिसिन, फिर वो उसको गर्मेंट ने, इंडिया गर्मेंट में उस मेडिसिन को एकदम बैंड किया है, फिर भी मैं बोल रहा हूँ, तो दवाई, यूज का एक सिस्टेम है, अगर उसी तरह से आपने इस दवाई को बैबोहर कर सकते हैं, तो वो दवाई आपके उपर कोई असर नहीं करेगा, उसका नाम है फूरा डन, फूरा डन आपने इस पोदे के लिए 5-6 ग्राम लगेगा, जरके उपर आपने ऐसे करती हुए, ऐसे करती हुए 5-6 ग्राम, ऐसे करके जमिन के उपर दे दीजिएगा, देने के बाद क्या करना है पूरा पानी देना है पानी में वो दाना जो फुराडण की दाना हो ब्लेंड हो जाएगी और मिट्वी के अंदर ओ मिल जायगा तभी यह पोदे ले पाएंगे और क्या करोगे और एक काम है एकVer पानी में 10 elevate दाल दो डालके brass जिस brass से घर में मुकान में color करते हो उस ब्रास में लेके यह जो crack है इस crack के उपर मारते चले जाओ तो आपको using कम होगी ज्यादा spread out नहीं करेगा और यह करते हुए जाओ तो इस पोदेक में जहाँ जहाँ गामोसिस दिखाई दे रहा है यह गामोसिस थोड़ा control हो जाएगी और यह control करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा हर 30 दिन के बाद फुरा डॉन का time है 45 days उसका effective days रहता है बट आपको continue करना है इसलिए हर 30 days के बाद बाद एक बार करके फुरा डॉन डालते जाओ और वो crack level के उपर उमारते जाओ तो देखो आपका यह गामोसिस बाला disease चला जाएगा Secondly आपको इसके बाद तीन बार हो जाने के बाद आपको बोर्धो mixture चुन और तूथ को लेके copper copper oxide बोला जाता है तूथ को तो वही तूथ को चून और तूथ को मिलाके आप बोर्धो mixture बनाओ और यह जमिन से लेके तीन फूट लेबल तक उसको ब्रासिंग कर दो तो आपका पोदे बिलकुल सुस्त और तंदुरूस रहेगा और ज्यादा आपको बेनिफिट देगा आपका यहां बेनिफिट कम हो रहा है वहां पर मैं आपको बता रहा था जो हाइडेंसिक एगरिकल्चर जो है और आल्ट्रा अमारी टाइम बहुत कम हमिलता है दुनिया में इतना आदमी का टाइम कम हो गया है इस टाइम में एक पोदे से दूसरा पोदे का दूरी आपने रख चुके हैं 18 फीट्स यह 18 फीट्स का जो डिस्टेंस आपने रखे हैं ने यह 22 फीट्स है यह 18 फीट्स है तो इसका दूरी आपको कमाना चाहिए क्यूं आप सोचो मैं आपको बता रहा हूं देखो इसका बीच में यह 4 साल वाला पोदे यह 4 साल वाला पोदे अमारी दो हात में 2-2 4 साल वाला पोदे हैं है की नहीं अगिन अगर इह पर एक 4 साल वाला पोदे रहा था तो इस तरह इसी की तरह रहता तो यह 4 साल वाला पोदे यहागर record केAShof carrier दे चुक्ए हैं यह अगर पांशकेजी फूम दे चुकर सक्शम में तो यह वाला भी पांच केजी फूर्ट देने की सखसम हो जाते तो आपको यह 5 केजी मतलow तो 5 kg fruits का profit आपको जेप में आ जाता है तो इतना जितना gap है यह हर gap मानो 90 gap है तो 90 gap में 90 पोधे तो 90 gap में 90 पोधे में से 90 पोधे का return आपको मिल जाए है की नहीं तो इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूं इसको distance कम करना चाहिए और higher level में जैसे आप लोगों ने यह पोधे को कम से कम 8 फूट लेबल में अभी भी कोच चुके है पोधे तो वह 8 फूट से दूसरा कोली आजाएगा तो उसका height हो जाएगी 10 से 12 फीट अगर वह 10-12 फीट में fruit देना सुरू करेगा तो आपको इस पोधे में से fruit निकालने के लिए एक अलग से एक अदमी चाहिए और तत लेवर आपको बर जाएगी खुद हाथ से आप तोर नहीं पाऊगे इसलिए इसको ग्राप maximum level है 6 feet level में काटाई करोगे तो ओ आगले 3 और 4 माहिने में 5 माहिने में उसका ग्रोथ आएगी कितना एक सालों में कितना ग्रोथ आएगी 3 feet तो 3 feet के ऊपर अगर 200 ग्राम 300 ग्राम की एक mango होगी तो पूरा डाल ऐसे निकालके नीचे आजाएगा ओ 300 ग्राम की लेबल में तो आपको ऐसे करते हुए चार फूट और 5 फूट लेबल में या 6 फूट लेबल में आपको फूट आप हर्वेस्टिंग हो जाएगी पोदे में चरने की जरुरत बिलकुल नहीं है नहीं तो आप लोगों ने इतने बड़ा बाग की मानो इस नजर से जितने दूर जा रहा है आप लोग देखिए कितने दूर जा रहा है देखो पूरा बाग मैंगो की है लगभग ये हमारी नजर से ये दास एकर का प्रोजेक्ट है हमारी नजर से हम जानते नहीं है फिर मैं पूछ रहा हूँ कितने एकर के है चालीस एकर के चालीस एकर के मेरा सोच बहुत छोटा प इन्होंने देखभल करते हैं और यह पूदे अगर ऐसे करते हुए आपने देखभल करते हुए काम कर रहे हैं तो मानिए समस्सा क्या है समस्सा मैं आप लोगों को बताया तो इतने पूदे को देखभल करोगे तो कितना लेवार लगेगा लेवार की कटूती होना जोरूरी होता है हर्वेस्ट की टाइम पर क्यूंकि बहुत लिमिटेड टाइम में पूरा हर्वेस्टिंग बन जाता है एक मैंगो प से 50 माइ mature होना सुरू होगी तो इसका periodical time harvesting time just 30 days मिलेगा एक मन्त 25 दिन से एक मन्त ज़्यादा गर्मी रहेगी तो 25 दिन ज़े गर्मी थोड़ा कम रहेगी तो 30 दिन आपको harvesting प्रियोड मिलेगा तो 30 दिन के अंदर 40 एकर जमिन में लागभग आप लोगों ने करीब करीब 6 से 7000 पोदे लगा चुके हैं तो इतना पोदे में हर्वेस्टिंग कर पाएंगे क्या नहीं कर पाएंगे तो आधा फ्रूट आपका डैमेज हो जाएगी और हाथ में फ्रूट अगर आ जाता है तो डैमेज जीरो बन जाता है पोदे में चरके अगर कोई हर्वेस्टिंग करते हैं तो उसमें आपको उसको कैच लुफ ना है नहीं तो बैग में लेना है उसके बाद नीचे लाब उतरना है तो उस टाइम में फ्रूट डैमेज होती है की नहीं होती है जितना बरा होगी उसी उपर में फ्रूट लागेगा पक्सी की नजर उसके उपर परेगी कीरा के नजर उसके उपर परेगी जब से जो सबसे ज्यादा फ्रूट अच्छे फ्रूट होगा उसी के उपर नजर की आएगी और पक्सी की भी आएगी तो वो डैमेज हो जाएग और क्या यह जो आपने किया है देखिए यह बड़ा पोधे हैं आपने जुताई की यह ज्यादा से ज्यादा एक पीट 14 इंची छोर के किये तो यह इसको 4 फीट तक छोर के किजिए दूसाइड में 4-4-8 पीट करके किजिए और इसमें बेट बना दीजिए माल्चिंग कर तो उसका मैस्चार अच्छा रहेगा फ्रूट अच्छे बनेगी और यहां पर कोई भी आगाच्छा मतलब विड नहीं निकल के आजाएगा आपका मेंटेनेंस कम हो जाएगी सारा साल पूरा साल मेंटेनेंस में जितने खर्चा आपको होते जा रहा है वह खर्चा नहीं हो ठीक है तो आप लोग के सामने जो मैंने यह गार्डेन घुंके जो दिखाया उसमें अंतिम चरन में आया हूं और यह देखिए जादा जुताई के कारण यह पूदे अच्छे बनकर भी मर गया मैं आपको बोल रहा था उस टाइम जुताई के कारण इसका जो फीडिंग रूट है वो डैमेज हो गयी जब एक पूदे डैमेज थोड़ा वीक हो जाता है मानो मेरा सोरीर थोड़ा वीक हो गया तो दूसरा बीमारी अगर उस टाइम घुज जाएगा तो मैं मेरा हेल्थ ड आप बहुत को मार दिया तो यह कि अच्छा पूदे नहीं था कि मर गया तो ऐसा उच्छा फैदा मिलेका धन्नवाद नमसकार और बाकी आप लोगों ने बहुत सारी पोदे पर्चस की थी बहुत भराइटी के पोदे पर्चस की थी जैसे रेडाय भोई भोई चैंग माय मियाजाकी बहुत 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 पोदे पर्चस की थी तो हमारी आने के बाद क्या आप लोगों कुछ शीकने को मिला की मिला की नहीं मिला ज़्यादा मिले आप जो गलत कर रहे हो भी पूरा आप शीक लिए ये वीडियो मैं सागर नरसरी जो YouTube है सागर नरसरी नहिहाटी इसमें जो यूट्यूब है उस यूट्यूब में हम डालेंगे आपका कोई समस्था मैं अगर यूट्यूब में डालू तो फैदा आपकी होगी कि कैसा फैदा होगी मैं आपको बताता हूँ फैदा क्या है पहले दफा फैदा यह है पहले दफा फैद आप जब चाहें और डिस्क को देख सकते हैं और देखके उस प्रॉब्लेम को धैन दे सकते हैं उसके उपर एक्स्ट्रा मगजमरी करने का नहीं परेगा आप उसको देख देखके आपका बाग को आप सुन्दर से उती सुन्दर बना पाएंगे धन्नवाद नमस्कार आप सब इसको मेरे तरफ से हर्दीक सुबच्छ है थैंक यू यह है प्रभाकार जी का बाग जो देखने के लिए बहुती सुन्दर और बहुती सुन्दर है जितने दूर आप लोग देख रहे हैं यह सभी आम मैंगो की भराइटीज गार्डन है है बहुत बड़ा गार्डन है 40 एकर इस ऐरिया है बाग की और बहुत जादा विराइटी इसमें यहां पर है धीरे धीरे उन्हीं का बाग को और भी बराते जा रहे है और बेतरिन से बेतरिन मैंगो की प्लान्ट वराइटी यहां पर है या कि है कि हैद्राबाद में है तो एगरिकल्चर में यहां का गर्मेंट भी भी सपोर्ट बहुत देते हैं इसके कारण इनने भी बहुत अच्छे बाग भी बनाया और सबसे खास चीज मैंने देखा सुना भी जो यहां एगरिकल्चर लेंड और रेसिडेंशियल प्लेस कमर्सियल प्लेस तीनों को अलग किया गया है यह एक सबसे बेतरिन वाली पॉलेसी है जो गर्मेंट में अपनाया मतलब आम खेती को कोई घर मुकान बना के नस्ट नहीं करेगा यह बहुत बड़ा काम है बहुत बड़ा फ्यूचर है और बाग देखत रहे कितने हरा भरा है कितने अच्छे हैं साइद और 20-30 फीट उपर चला जाते तो उपर से पिक्चर ले पाते तो और भी बेतरिन से बेतरिन नजरा मैं आप लोगों को दीखा पाते यह देख्भाल करने वुला बंदा जो देख्भाल करते हैं आप ठोड़ा आपका लेंगोईज में बताओ क्या नाम तरुन तरुन क्या उपकुलोरी या ब्लाट्यूरी को अ यह फिली हो चैसा काम कर रहा हो यह ब्लाट्यूरी ते यह ए Nacht Rising कर भाग मे पाप में आए हो ते यह में गेंवार्ट के स्ускryक्श्र दढक्र किस देखजे हो यह में अंटिया हो मतलों नहीं आप कर दोंक दोने क्या कर दोंते हैес 270 मैंगो वेरेटिस, 100 तस वेरेटिस देर, परमल गोस जी, अबो 100 प्लाइन, 100 और 170 वेरेटिस कलेक्शन मैंगोस ओनली, इस शेलिंग टू मी इस गार्डन वेरेटिस लंबा अच्छा है, आप आपके भसा में से बोलो, जैसे आपके जो लेंगोईज है, में लॉंग वेरेटिस लंबा अच्छाल राकाल मोक्रल में थीज कोड़ा जरीकिंदी, अवी चाला अंदुलो ओक फ्वाट्टी वेरेटिस दाकमें थीज कुणनो, आट्टो इटु, रेडड़ाइवेरी, शैंशेशन, रेड्रोस, अंबिका, एक्सेटर, एक्सेटर, सिंदु, अला चाला राकाल वेरेटिस दीज कुणनो, अवन्नी कोड़ कायल उप्पडवस्तुन नाए, कुण्नी दावल्स नी उन्नाए, अवी मत्तों कोड़ चाला टेस्ट उन्दी, 100% ग्यारेंट्री उन्ट अधि, इंके अवरेन कोणको वलान कुणना, कोणको अच्छो, प्राक्टिकल का मेन आते चोस्तन्न, आथन कोड़ चाला मंचि वेक्ति, तेंक्यू, तेंक्यू सो मच्चू